ऐसा कोई भी संत दाशनेक गुरू या अध्यात्मिक महापुरुष जिसने आपको कभी आकरशित किया हो आपने बात पड़ा हो शरफ ओसु ने किया है उसु एक सफाई कर्मी है जो आपके अंदर के कच्रे को साफ करते हैं जो अंदर आपके अंदर मान्यता हैं जो आप पाल उस्व आपको धर्म से जाती से मुक्त करता है उस्व आपको मन्युष से बनने में साहिक सिद्ध होता है उस्व और विचार प्रयावाची सबते हैं और उस्व का एक वाक्य बहुत बड़ा है कि अगर काटा चुप जाये तो उसे काटे से निकालते हैं पर जरूरी नहीं काटा सहीज करके रखा जाया अपने पास उस काटे को भी फैक देना चाहिए दूसरे सबसे बड़ी बात यह है कि उस्व ने सत्य का बहुत साहरा लिया है इसलिए उसके दुस्वन पैदा हुए है थोड़ा सागर जूट का मिश्रंड कर देता तो आज उस्व पूरे वर्ल के अंदर साय रहता है क्योंकि कईयों की माननेताओं को ठेश पहुंची कई धर्म गुर्वों को ठेश पहुंची तो जो लाग लपेट करके बात करने वाली बात है जो बाकी सारे साथ दूसरन्याशी आजकल कर रहे हैं उसमें उस्व का मैं कर दो हंदर परशन नहीं एक प गाड़ी मेरी उसर पोस्हों की जिसमें उनका जो एक जसे हैं जो भारत की समस्याओं के भारत के पयारत के जलते प्रेशन जलते प्रेशन जो आज उसने तीस सार पहले चारीच साल पहले गे आज बुसार थख को समभूवादी तो अधभूत है वह हमारा लेवल इतना नहीं उठावा भी कि हम उस चीज को एजएटी स्विकार कर सके है जो हम चवी की बात करें और उनकी भाशा शेरी और प्रवचन तर्ग की बात करें इस पर आप कुछ कहना चाहेंगे मैं लोग कहते हैं कि हिंदी जो है वो देनिय भासा है उसों ने जिस हिसाब से हिंदी का उपयोग किया है हिंदी देनिय नहीं रखिए हिंदी देनिय है अगर आपको सब्दों का चैन मालूम हो तो तो सरल हिंदी भी किस तरह से प्रववित कर सकती है हम उसको नहीं जानते वलग बात है तो जब आप उसों को सुनना शुरू करते हैं तो आपको लगता है कि इसको बीच में बंद नहीं किया जा सकता तो अपने संकालिक और आज के दिन बात करें तथा खतित संतों से संद्गुरू की भीड़ से ओशों का कितना कैसे बिन पाते हैं वह समदुरू के समदुर में से लोटे ले लेकर ना रहें सब्सक्राइब